Hello friends and student, human anatomy and physiology second BP two zero one T के इस वीडियो में हम लोग अब यूनिट थ्री को स्टार्ट करेंगे। इस वीडियो में हम लोग यूनिट थ्री में Respiratory System के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग Respiratory System क्या होता है, इसके Introduction और मेन फंक्शन के बारे में बात करेंगे, Respiratory System की एनाटॉमी के बारे में बात करेंगे और यहाँ पे हम लोग डिटेल में जो हमारा नोज़ है उसकी एनाटॉमी को आसान तरीके से with the help of the diagram समझने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर मेहताब सिंह, तो चलिए शुरू करते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Dr. PKS and Dr. MPS Classes को और करें अपने बी फार्म डी फार्म का सपना साकार। Download the app now.
तो अगर हम लोग यहाँ पे Respiratory System के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा रेस्पायरेशन है उसका क्या मतलब होता है, जो हम लोग श्वसन की प्रक्रिया करते हैं, ब्रीद इन करते हैं, ब्रीद आउट करते हैं, सांस अंदर लेते हैं, सांस बाहर लेते हैं, ये हमारा रेस्पायरेशन की प्रोसेस कहलाती है। और यहाँ पे जो सिस्टम है जो कि इस प्रोसेस में हमें हेल्प करता है उसको हम लोग रेस्पायरेटरी जो सिस्टम है वो यहाँ पे कहते हैं, या जो तंत्र है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। अगर हम लोग हिंदी में बात करें तो अगर हम लोग Respiratory System को देखें तो बेसिकली जो हमारा Respiratory System है वो हमारे बॉडी की जो होम्योस्टेसिस है उसमें हमें कंट्रीब्यूट करते हुए देखने को प्राप्त होता है। हमारी जो बॉडी है वो एक होम्योस्टेसिस की कंडीशन में प्रॉपरली मेंटेन रहे, वो एक प्रॉपर कंडीशन में मेंटेन रहे, हेल्दी कंडीशन में मेंटेन रहे, उसमें हमारा Respiratory System हमें कंट्रीब्यूट करते हुए देखने को प्राप्त होता है। और किस तरीके से ये कंट्रीब्यूट करता है होम्योस्टेसिस में, तो ये बेसिकली जो हमारी गैसेज हैं उसका जो एक्सचेंज है वो हमें प्रोवाइड करता है। लाइक जो ऑक्सीजन है और कार्बन डाइऑक्साइड है उसका हमारा जो एटमॉस्फेरिक एयर है वहाँ से, ब्लड से और हमारे जो यहाँ पे बॉडी के टिश्यूज़ के सेल्स होते हैं वहाँ से हमें इन गैसों के एक्सचेंज को हमें Respiratory System बेसिकली प्रोवाइड करते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो जब भी हम लोग सांस लेते हैं तो क्या होता है कि जो फ्रेश ऑक्सीजन है वो हमारे बॉडी के अंदर हमें जाते हुए देखने को प्राप्त होती है। फिर वो हमारा जो लंग्स है उसके रास्ते ब्लड में जाती है, ब्लड से फिर वो हमारे बॉडी के अलग-अलग जो टिश्यूज है वहाँ तक हमें जाते हुए देखने को मिलती है। जो हमारे बॉडी के अलग-अलग टिश्यूज़ हैं, सेल्स हैं, वहाँ से जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो हमारे ब्लड के अंदर आता है और फिर वो वहाँ से हमारे लंग्स तक जाते हुए देखने को प्राप्त होता है। और जो हमारा होता है लंग्स, वो जब जो एक्सपायरेशन की प्रोसेस करता है, ब्रीद आउट करता है, तो फिर हमारी कार्बन डाइऑक्साइड हमें बाहर निकलते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो बेसिकली जो हमारा यहाँ पे गैसेज हैं, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, उसके एक्सचेंज को जब हमारा Respiratory System प्रॉपरली प्रोवाइड करता है तो हमारे बॉडी की होम्योस्टेसिस हमें प्रॉपरली मेंटेन होते हुए देखने को प्राप्त होती है। और अगर हम लोग बात करते हैं तो बेसिकली जो हमारा Respiratory System है वो जो बॉडी के फ्लूइड्स होते हैं उनके पीएच को भी हमें एडजस्ट करने में सिंपली हेल्प करता है। तो हम लोग आसान तरीके से इस प्लेस पे कह सकते हैं कि जो हमारा ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैस है उसके एक्सचेंज को भी हमारे एटमॉस्फेयर से, ब्लड से और बॉडी के टिश्यूज़ और सेल से हमें वहाँ पे उसके एक्सचेंज को भी Respiratory System प्रोवाइड करता है और हमारे बॉडी के जो अलग-अलग फ्लूइड है उनके पीएच को भी हमें एडजस्ट करते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे अगर सिंपली बात करते हैं तो जो हमारी बॉडी की सेल्स होती हैं उनको वो हमें यहाँ पे कंटिन्यूसली ऑक्सीजन को यूज़ करते हुए देखने को प्राप्त होती हैं। जब भी उनके अंदर अलग अलग प्रकार की जो होती है मेटाबॉलिक रिएक्शंस जब होती हैं तो उन रिएक्शंस को होने के लिए हमें ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है और फिर हमारी जो ऑक्सीजन है वो हमें सेल्स के अंदर कंटिन्यूसली यूज़ होते हुए देखने को मिलती हैं। और जब ये ऑक्सीजन हमारे सेल के अंदर जो अलग अलग होती हैं मेटाबॉलिक रिएक्शन उसमें यूज़ होती हैं तो फिर हमारे न्यूट्रिएंट से जो वहाँ पे एनर्जी है वो हमें रिलीज़ होते हुए देखने को मिलती है और फिर उससे हमारे एटीपी का प्रोडक्शन होते हुए हमें देखने को प्राप्त होता है। बॉडी की जो एनर्जी की करेंसी है एटीपी वो हमें बनते हुए देखने को प्राप्त होती है। और एट द सेम टाइम जब ये रिएक्शंस होती हैं तो फिर हमें वहाँ पे carbon dioxide CO2 gas भी प्रोड्यूस होते हुए सेल्स में देखने को प्राप्त होती है। और ये जो हमारी CO2 है जब ये एक्सेस अमाउंट में हमारे सेल्स के अंदर प्रोड्यूस होती है तो वो फिर वहाँ पे एसिडिटी को कॉज करते हुए हमें देखने को प्राप्त होती है। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो एसिडिटी हमारे सेल्स के अंदर CO2 के कारण प्रोड्यूस होती है तो वो फिर हमारे सेल्स के अंदर टॉक्सिक इफेक्ट हमें शो करते हुए देखने को प्राप्त हो सकती है। तो ये जो एक्सेस अमाउंट CO2 produce होता है वो फिर हमारे बॉडी से क्विकली और इफ़िशियंटली हमें उसका जो हमारा वो हमें एलिमिनेट होते हुए भी देखने को मिलता है। वो हमारे जो सेल्स हैं, बॉडी है, वहाँ से बाहर भी हमें सिंपली उसको भेजना होता है। तो अगर हम लोग सिंपली कहें तो यहाँ पे हमारे दो सिस्टम इसमें कंट्रीब्यूट करते हैं, ऑक्सीजन को अंदर लेने के लिए और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर इस, इस प्लेस पे एलिमिनेट करने के लिए। पहला सिस्टम हमारा जो कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम है वो यहाँ पे है, और जो Respiratory System है वो जब कोऑपरेट करते हैं एक दूसरे के साथ में ऑपरेट करते हैं तो फिर हमारे ऑक्सीजन की सप्लाई हमारे बॉडी के अलग-अलग सेल्स में हमें होते हुए देखने को मिलती है और कार्बन डाइऑक्साइड हमें बॉडी से एलिमिनेट होते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो अगर हम लोग Respiratory System को देखें तो बेसिकली ये जो हमारा CO2 है उसको एलिमिनेट करने का काम करता है, बाहर निकालने का काम करता है, और ऑक्सीजन का जो इनटेक है वो हमें ये प्रोवाइड करता है। और इन दोनों गैसेस का जब एक्सचेंज होता है तो वो बेसिकली हमारे Respiratory System के कारण हमें होते हुए देखने को प्राप्त होता है। और अगर हम लोग यहाँ पे कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम के बारे में बात करते हैं तो फिर यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जो ब्लड है जिसके अंदर, जिसके थ्रू जो ऑक्सीजन का इंटेक और CO2 का एलिमिनेशन होता है वो हमें यहाँ पे कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम से ट्रांसपोर्ट होते हुए देखने को प्राप्त होता है। और फिर ये जो गैसेज हैं वो हमारा जो लंग्स हैं और बॉडी की सेल्स हैं उनके बीच में हमें मूव होते हुए देखने को प्राप्त होती हैं। तो ये दोनों सिस्टम जब कोऑपरेट करते हैं, एक दूसरे के साथ में वर्क करते हैं, तो फिर हमारा जो गैसेस का एक्सचेंज है वो हमें प्रॉपरली होते हुए देखने को प्राप्त होता है। और अगर हम लोग जो Respiratory System है उसके और functions के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली ये यहाँ पे हमारा जो ब्लड है उसके पीएच को भी हमें रेगुलेट करते हुए देखने को मिलता है। जो वहाँ पे हमारा CO2 है जो एक्सेस क्वांटिटी में अगर आ जाता है तो ब्लड का पीएच बढ़ जाता है, तो उसको भी हमारे बॉडी से रिमूव करता है और पीएच को वहाँ पे हमें रेगुलेट करते हुए देखने को मिलता है। यहाँ पे जो हमारे सेंसेस होते हैं स्मेल के, वो भी हमारा जो यहाँ पे होता है वो Respiratory System, उसमें जो रिसेप्टर्स होते हैं, बेसिकली जो नोज़ का एरिया है वहाँ पे जो हमारे रिसेप्टर्स होते हैं वो जो स्मेल है उसको भी सेंस करते हुए हमें देखने को मिलते हैं। और उसके बाद में अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं तो जो भी हमारी इंस्पायर्ड एयर है जो कि हम लोग ब्रीथ इन करते हैं, अंदर की ओर लेते हैं, उसको फिल्टर करना भी, उसको साफ़ करना भी हमारे Respiratory System का ही काम होता है। और यहाँ पे साउंड को भी प्रोड्यूस करते हुए हमारा जो Respiratory System है वो देखने को प्राप्त होता है। तो इस तरीके से अगर हम लोग बात करते हैं तो जो मेन फंक्शन है हमारे Respiratory System का वो क्या है, ऑक्सीजन और जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है उसका बॉडी में एक्सचेंज को प्रॉपरली मेंटेन करना, वो भी हमारे Respiratory System का काम होता है। जो फ्रेश ऑक्सीजन है उसको हमारे बॉडी के अलग-अलग जो सेल्स है वहाँ तक पहुँचाना, और जो हमारा वहाँ पे टॉक्सिक सब्सटेंस है CO2 है जो कि उससे रिलीज़ होता है सेल से, उसको बॉडी से एलिमिनेट करना हमारे Respiratory System का जो पहला फंक्शन है वो है। ये हमारे ब्लड के और बॉडी के जो अलग-अलग फ्लूइड हैं उनके पीएच को भी हमें रेगुलेट करते हुए देखने को मिलता है। जो हमारा स्मेल है, महक है, उसकी जो सेंस है उसके रिसेप्टर्स भी हमें Respiratory System में देखने को मिलते हैं। ये हमारा जो एयर हम लोग इनहेल करते हैं, इंस्पायर्ड करते हैं, उसको फिल्टर करना भी, साफ़ करना भी कि एक फ्रेश एयर, साफ़ एयर हमारे लंग्स के अंदर जाए, इस उसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे Respiratory System की होती है। और जो हम लोग बोलते हैं तो साउंड को भी प्रोड्यूस करना हमारे Respiratory System का ही बेसिकली वर्क होता है। अब हम लोग यहाँ पे Respiratory System की जो हमारी एनाटॉमी है, स्ट्रक्चर है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो बेसिकली जो हमारा Respiratory System होता है वो हमें यहाँ पे कुछ जो पार्ट है उसका बना हुआ देखने को मिलता है। इसमें जो सबसे पहला पार्ट है वो जो हमारी नोज़ का पोर्शन है वो बेसिकली इसका जो पहला पार्ट है वो होता है। दूसरा पार्ट हमारा जो फैरिंग्स होता है, थ्रोट का रीजन है, वो हमारा यहाँ पे होता है। उसके बाद में तीसरा पार्ट हमारा जो लैरिंग्स है जो कि वॉइस बॉक्स कहलाता है वो यहाँ पे होता है। ट्रैकिया हमें स्ट्रक्चर में देखने को मिलता है, जिसको हम लोग जो विंड पाइप है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। जो एयर है वो इस पाइप के थ्रू मूव करती है। उसके बाद में जो हमारे यहाँ पे होते हैं ब्रोंकी, वो हमारा यहाँ पे Respiratory System का पार्ट होता है। और लास्ट में जो हमारा मेन पार्ट है जो कि लंग्स होते हैं वो हमें Respiratory System में देखने को प्राप्त होते हैं। तो ये बेसिकली हमारे इस प्लेस पे हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो पांच पार्ट हैं उसका बेसिकली हमारा Respiratory System बना हुआ होता है, जो कि नोज से स्टार्ट होता है और हमारे लंग्स पे हमें कंप्लीट होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो अगर हम लोग सिंपली बात करेंगे तो आज हम लोग यहाँ पे इस वीडियो में नोज़ की जो एनाटॉमी है उसके बारे में बात करेंगे। आगे का जो वीडियो आएगा नेक्स्ट वीडियो, उसमें हम लोग जो फैरिंग्स है और लैरिंग्स है उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद में हम लोग जो ट्रैकिया है, ब्रोंकी है उसके बारे में बात करेंगे और लास्ट वीडियो में हम लोग लंग्स के बारे में यहाँ पे डिटेल में बात करेंगे। तो अगर हम लोग सिंपली कहें तो जो Respiratory System है उसके जो अलग अलग हमारे पार्ट हैं उनको हम लोग उसके स्ट्रक्चर के अनुसार भी क्लासीफाई कर सकते हैं और उसके क्या फंक्शन है उसके बेसिस पे भी हम लोग इसको क्लासीफाई करने का काम करते हैं। तो हम लोग आसान तरीके से कहें तो बेसिकली जो हमारे Respiratory System के अलग-अलग पार्ट हैं उनका स्ट्रक्चर किस तरीके से है उसके बेसिस पे भी हम लोग इसको क्लासीफाई करते हैं और उसके क्या functions होते हैं, क्या काम होते हैं उसके बेसिस पे भी हम लोग इसको क्लासीफाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसका जो स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन है उसको देख लेते हैं। तो अगर हम लोग स्ट्रक्चरली देखें तो Respiratory System को हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहला पार्ट हमारा इसका जो होता है अपर Respiratory System, वो यहाँ पे होता है। ये हमारे Respiratory System का जो ऊपर का पोर्शन है वो यहाँ पे है। तो इसमें हमें नोज़ अपना देखने को मिलता है, जो फैरिंग्स है वो इसका पार्ट होता है और उससे जो एसोसिएटेड स्ट्रक्चर्स हैं वो बेसिकली हमारे अपर Respiratory System को के पार्ट होते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग इसका जो दूसरा पार्ट है उसको देखें तो बेसिकली जो लोअर रेस्पिरेटरी पार्ट हमारा होता है जिसमें लैरिंग्स हमें देखने को मिलता है, जो ट्रैकिया है वो इसका पार्ट होता है, जो हमारा ब्रोंकी है वो इसका पार्ट होता है और जो लंग्स हैं वो हमें इसके पार्ट देखने को प्राप्त होते हैं। तो इस तरीके से स्ट्रक्चर के बेसिस पे हम लोग Respiratory System को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, अपर Respiratory System है lower respiratory system. Upper respiratory system में नोज, फैरिंग्स और उससे एसोसिएटेड जो स्ट्रक्चर है वो यहाँ पे होते हैं। लोअर Respiratory System में लैरिंग्स, ट्रैकिया, ब्रोंकी और लंग्स हमारा यहाँ पे इंक्लूड होता है। उसके बाद अगर हम लोग फंक्शनल क्लासिफिकेशन के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली जो फंक्शनल क्लासिफिकेशन है उसमें भी हम लोग Respiratory System को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। तो पहला पार्ट है वो हमारा यहाँ पे जो कंडक्टिंग जोन है वो कहलाता है, मतलब हमारा वो पार्ट जिसमें एयर हमें ट्रैवल करते हुए, कंडक्ट होते हुए देखने को मिलती है, वो हमारा जो फर्स्ट पार्ट है कंडक्टिंग जोन वो यहाँ पे होता है। इसमें हमें एक जो हमारा सीरीज ऑफ इंटरकनेक्टिंग जो कैविटीज़ हैं या ट्यूब्स हैं वो देखने को मिलती है और ये हमारे लंग्स के अंदर भी हो सकता है और लंग्स के आउटसाइड भी हमें देखने को प्राप्त होते हैं। तो हम लोग आसान तरीके से कहें तो जो हमारा यहाँ पे कंडक्टिंग जोन है उसमें हमें यहाँ पे एक दूसरे से कनेक्टेड जो सीरीज़ ऑफ कैविटीज़ हैं या ट्यूब्स हैं वो देखने को मिलती हैं, जो कि हमारे लंग्स के बाहर भी हमें देखने को मिलती हैं और लंग्स के अंदर भी हमें देखने को मिलती हैं। और अगर हम लोग कंडक्टिंग जोन को देखें तो इसमें जो हमारा नोज़ है वो आता है जिसमें एयर हमें कंडक्ट होते हुए देखने को मिलती है। जो फैरिंग्स है उसमें भी एयर हमें कंडक्ट होते हुए देखने को मिलती है। जो हमारा लैरिंग्स का पोर्शन है उसमें भी एयर का कंडक्शन होता है, मूवमेंट होता है। ट्रैकिया में भी हमें एयर मूव होते हुए देखने को मिलती है। ब्रोंकी में भी हमें एयर मूव होते हुए देखने को मिलती है। उससे जो छोटा स्ट्रक्चर है जो कि ब्रोंकियोल्स कहलाता है उसमें भी एयर मूव होती है। और जो हमारा ब्रोंकियोल्स हैं उनके जो टर्मिनल्स होते हैं, एंड होते हैं, वहाँ तक हमें एयर इसमें मूव होते हुए देखने को प्राप्त होती है। और अगर हम लोग इसके फंक्शन के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली जो हमारा कंडक्टिंग जोन है वो हमारे एयर को फिल्टर करते हुए देखने को मिलता है, एयर को साफ़ करते हुए यहाँ पे देखने को मिलता है। एयर जो भी हम लोग इनहेल करते हैं उसको वार्म करने का काम करता है, गर्म करने का काम करता है, जो कि हमारा जो बॉडी का टेम्परेचर है वहाँ तक उसको हीट करता है, उसको मॉइस्टन करने का काम करता है, हल्का सा उसमें जो नमी है वो लेके आने का यहाँ पे काम करता है। और ये बेसिकली हमारे लंग्स के अंदर जो एयर है उसको कंडक्ट भी करते हुए हमें देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में अगर हम लोग इसका जो हमारा दूसरा जोन है उसके बारे में बात करते हैं तो ये बेसिकली हमारा रेस्पिरेटरी जोन होता है। तो अगर हम लोग रेस्पिरेटरी जोन के बारे में बात करते हैं तो ये बेसिकली हमारे उन टिश्यूज़ का बना हुआ होता है जहाँ पे हमें एक्चुअल में गैस का एक्सचेंज होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो ये जो हमारा इसका है जो कि कंडक्टिंग जोन है, इससे एयर अंदर की ओर आती है, लेकिन एयर के अंदर जो ऑक्सीजन है वो बेसिकली हमें यहाँ पे जो हमारा रेस्पिरेटरी जोन है उसके अंदर के टिश्यूज़ के थ्रू एक्सचेंज होते हुए देखने को मिलती है। बॉडी के अंदर की कार्बन डाइऑक्साइड हवा में ट्रांसफ़र होती है और एयर की जो, जो हमारी ऑक्सीजन है वो हमें यहाँ पे जो हमारा ब्लड है उसके अंदर ट्रांसफ़र होते हुए देखने को प्राप्त होती है। और अगर हम लोग इसके जो स्ट्रक्चर हैं उनके बारे में बात करते हैं तो जो हमारे रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल्स होते हैं वो हमारे रेस्पिरेटरी जोन को फॉर्म करते हैं। जो हमारे यहाँ पे एल्वुलर डक्ट हैं वो हमारे रेस्पिरेटरी जोन को फॉर्म करते हैं। और जो हमारा यहाँ पे एल्वुलर सैक्स होते हैं और जो एल्वुलाई है वो सब हमारे यहाँ पे रेस्पिरेटरी जोन के अंतर्गत होते हैं। और एक्चुअल में जो हमारा गैस का एक्सचेंज होता है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का, वो हमें अपने रेस्पिरेटरी जोन में ही होते हुए देखने को प्राप्त होता है। अब हम लोग यहाँ पे जो हमारा Respiratory System है उसका जो पहला पार्ट है जो कि नोज़ कहलाता है उसके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग सिंपली बात करें तो जो हमारा नोज़ का एरिया होता है उसको हम लोग बेसिकली यहाँ पे दो पोर्शन में डिवाइड करते हैं। जो नोज़ है उसको हम लोग एक्सटर्नल जो उसका पोर्शन है वो अलग होता है और इंटरनल पोर्शन हमारा यहाँ पे अलग होता है। तो बेसिकली नोज़ को हम लोग दो स्ट्रक्चर में डिवाइड करते हैं जब भी हम लोग एनाटॉमी के बारे में बात करते हैं। एक जो स्ट्रक्चर है वो हमारा एक्सटर्नल जो उसका नोज़ है वो कहलाता है, दूसरा हमारा यहाँ पे इंटरनल नोज़ कहलाता है। तो सबसे पहले हम लोग एक्सटर्नल नोज़ के बारे में बात कर लेते हैं। तो एक्सटर्नल का मतलब होता है बाहरी। तो जो हमारा यहाँ पे एक तरह से नोज़ का एरिया है जो कि हमारा बाहर की ओर होता है उसको हम लोग एक्सटर्नल नोज़ के नाम से इंडिकेट करते हैं। और अगर हम लोग सिंपली कहें तो हमारे जो, जो नोज़ का वो पोर्शन जो कि हमारे फेस के ऊपर हमें विजिबल देखने को मिलता है, जिसको हम लोग आसानी से देख सकते हैं, वो हमारा बेसिकली एक्सटर्नल नोज़ कहलाता है। तो अगर हम लोग इसके स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली हमारे नोज़ का जो ये एरिया है जो कि हमें फेस के ऊपर विजिबल होता है, उसको हम लोग एक्सटर्नल नोज़ के नाम से इंडिकेट करते हैं। और अगर हम लोग ये जो नोज़ है उसको यहाँ पे देखें तो ये बेसिकली हमारा एक जो होता है बोन का हमारा वो सपोर्टिंग फ्रेमवर्क है, उसका हमें ये बना हुआ देखने को मिलता है। और इसके अंदर हमारे जो हाइलिन कार्टिलेज होते हैं वो हमें इसको, वो भी हमें इसके अंदर देखने को मिलते हैं। और ये जो हमारा यहाँ पे हाइलिन कार्टिलेज है और हमारा जो बोन का फ्रेमवर्क है, ये दोनों हमारे जो मसल्स हैं उससे कवर्ड देखने को मिलते हैं और स्किन के द्वारा हमें कवर्ड देखने को प्राप्त होते हैं। और इसकी जो अंदर की इंटरनल लाइनिंग होती है, अंदर की ओर की जो वहाँ सतह होती है, वो म्यूकस मेम्ब्रेन की हमें बनी हुई देखने को प्राप्त होती है। तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारा बोन है उसमें हमें जो सपोर्टिंग फ्रेमवर्क है वो हमें बोन जो हमारा नोज़ है उसका जो हमारा सपोर्टिंग फ्रेमवर्क है, ढांचा है, उसमें हमें बोन्स भी देखने को मिलती हैं, हाइलिन कार्टिलेज भी देखने को मिलते हैं, जिसके कारण हमारी नोज़ फ्लेक्सिबल भी होती है और उसके ऊपर हमें मसल्स भी देखने को मिलती हैं और स्किन के द्वारा हमारी नोज़ कवर होती है। और जो अंदर का एरिया है, अंदर की लाइनिंग है, वहाँ पे हमारा म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, जिसमें हमें जो म्यूकस है वो सिक्रीट होता है, जो कि उसको मॉइस्चन करने का काम करता है, हल्का सा गीला रखने का काम करता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे इसका जो हमारा होता है बोनी फ्रेमवर्क उसके बारे में बात करते हैं एक्सटर्नल नोज़ के, तो उसमें हमें फ्रंटल बोन देखने को मिलती है, जो हमारी नज़ल बोन है वो देखने को मिलती है, और जो हमारा मैक्सिलाई है वो हमें बेसिकली स्ट्रक्चर में देखने को प्राप्त होता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर है उसको देखते हैं तो ये हमारा इसका जो बोनी फ्रेमवर्क है वो यहाँ पे है। अगर इसमें हम लोग देखें तो ये हमारा जो ये जो हमारे आँखों के पास का एरिया है वो बेसिकली फ्रंटल बोन का एरिया यहाँ पे कहलाता है। उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो इसका ये जो हमारा बीच का एरिया होता है ये बेसिकली हमारा जो होती है नज़ल बोन वो यहाँ पे है, बीच का एरिया है, और ये जो साइड का एरिया है वो यहाँ पे है, और आँखों के पास का जो एरिया है उसको हम लोग मैक्सिला के नाम से इंडिकेट करते हैं। और ये हमारा जो यहाँ पे जो यह हमारा एक्सटर्नल नोज़ है उसका बोनी फ्रेमवर्क यहाँ पे होता है, हड्डी का जो फ्रेमवर्क है वो यहाँ पे होता है। उसके बाद में अगर हम लोग इसका जो हमारा कार्टिलेजिनस फ्रेमवर्क है उसके बारे में बात करते हैं तो जो एक्सटर्नल नोज़ का कार्टिलेजिनस फ्रेमवर्क है उसमें हमें जो यहाँ पे हमारे होते हैं वो सेप्टल, हमारे वो नज़ल कार्टिलेज हैं वो देखने को मिलते हैं। और ये हमारा यहाँ पे जो इसका होता है एंटीरियर पार्ट होता है, हमारा जो होता है वो नज़ल जो सेप्टम है उसका, उसको हमें फॉर्म करते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो स्ट्रक्चर है उसमें देखें तो इस प्लेस पे जो हमारा यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं वो सेप्टल का क्या मतलब होता है, तो सेप्टल हमारे वो स्ट्रक्चर हैं जो कि किसी भी पार्ट को दो भाग में डिवाइड करते हैं। तो अगर हम लोग अपनी नोज़ को देखें तो बीच में हमें एक लेयर देखने को प्राप्त होती है, यहाँ पे बीच में एक लेयर होती है और वो हमारे जो नोज़ है उसको राइट एंड लेफ्ट साइड में डिवाइड करता है। तो ये जो पोर्शन है वो जो सेप्टल का जो हमारा पोर्शन है वो है, और ये बेसिकली हमारे यहाँ पे जो इस प्लेस पे होते हैं वो सेप्टल जो कार्टिलेज है उसके बने हुए हमें देखने को प्राप्त होते हैं। और अगर हम लोग इसका जो हमारा वो दूसरा यहाँ पे कार्टिलेज है उसको देखें तो ये बेसिकली हमारे जो होते हैं वो लेटरल हमारे वो नज़ल कार्टिलेज वो यहाँ पे होते हैं, जो कि हमारा जो यहाँ पे होता होती हैं नज़ल बोन्स होती हैं उनके इन्फीरियर नीचे की ओर हमें देखने को प्राप्त होते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे इस साइड और इस साइड अगर हम लोग देखें, ये यहाँ पे जो कार्टिलेज है और जो अपोजिट साइड में कार्टिलेज है, ये बेसिकली हमारे जो होते हैं वो लेटरल हमारे नज़ल कार्टिलेज है उसके हमें बने हुए देखने को प्राप्त होते हैं। और ये जो हमारा इसका बोन का एरिया है उसके नीचे इन्फीरियर देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे हमारा एक कार्टिलेज और है जो कि कहलाता है एलर कार्टिलेज, वो कहलाता है। और ये हमारा जो, जो हमारे होता है नोज़ की वॉल का पोर्शन होता है जो कि नोस्ट्रिल को फॉर्म करता है, उसको हमें बनाते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो अगर हम लोग सिंपली बात करते हैं तो ये जो हमारा यहाँ पे, यहाँ पे कार्टिलेज है, इतना स्ट्रक्चर है, ये जो कार्टिलेज है ये बेसिकली हमारे जो होते हैं एलर कार्टिलेज वो यहाँ पे होते हैं, जो कि हमारा जो यहाँ पे वो नोज़ है उसकी जो, जो हमारी नोस्ट्रिल है उसकी वॉल को बनाने का काम करता है। तो नाक के नीचे का जो हिस्सा होता है उसको हम लोग नोस्ट्रिल के नाम से इंडिकेट करते हैं, उसको ये हमारा कार्टिलेज बनाने का काम करता है। तो यहाँ पे दो स्ट्रक्चर हैं, एक हमारा जो बोन का फ्रेमवर्क है वो यहाँ पे है जो कि हार्ड होता है जिसमें मूवमेंट नहीं होता है, और एक हमारा जो फ्रेमवर्क है वो कार्टिलेजिनस फ्रेमवर्क है जो कि हमें उसको अगर हम लोग मूव कराते हैं तो हमें मूव होते हुए देखने को प्राप्त होता है। और ये बेसिकली जो हमारा जो नोज़ है उसका जो एक स्ट्रक्चर है उसको हमें ये दोनों फॉर्म करते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो जो यहाँ पे हमारा एक्सटर्नल नोज़ है उसका जो अंडर सरफेस है, नीचे की सरफेस होती है, वहाँ पे हमें दो ओपनिंग्स देखने को मिलती हैं। और इन ओपनिंग्स को हम लोग जो हमारा एक्सटर्नल होता है नेरस उसके नाम से इंडिकेट करते हैं या सिंपली नोस्ट्रिल्स के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो बेसिकली जो नाक के दो हमारे छेद हैं वो बेसिकली यहाँ पे हमारा जो, जो, जो हमारा एक्सटर्नल नोज है उसकी अंडर सरफेस, नीचे की जो सरफेस है वो होती है, जिसको हम लोग नोस्ट्रिल के नाम से इंडिकेट करते हैं। और अगर हम लोग यहाँ पे जो एक्सटर्नल नोज हमारा है उसके इंफीरियर सरफेस के बारे में बात करते हैं, उसकी जो अंदर की सरफेस है उसके बारे में बात करते हैं, तो उसके बेसिकली यहाँ पे तीन मेन फंक्शन हमें देखने को प्राप्त होते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे सिंपली स्ट्रक्चर में बात करें तो इस प्लेस पे अगर देखें तो नोज़ का जो हमारा अंदर का स्ट्रक्चर है, ये जो अंदर का स्ट्रक्चर है वो उसके हमें यहाँ पे तीन फंक्शन देखने को मिलते हैं। पहला फंक्शन इसका क्या है कि ये हमारी जो भी इनकमिंग एयर होती है, अंदर की ओर जो एयर आती है उसको वार्म करने का, गर्म करने का काम करते हैं। जो वहाँ पे हमारा इसकी म्यूकोसल लाइनिंग है, वहाँ से म्यूकोसा जो सिक्रीट होता है वो उसको मॉइस्टन करने का, हल्का सा गीला करने का काम करता है। और जो हमारे इसकी अंदर की लाइनिंग है वहाँ पे हमें हेयर्स देखने को मिलते हैं जो कि उसको एयर को फिल्टर करते हुए हमें देखने को प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो सबसे पहला इसका फंक्शन है कि ये हमारे इनकमिंग एयर को वार्म करने का, मॉइस्टन करने का और फिल्टर करने का काम करता है। उसके बाद में जो दूसरा फंक्शन है वो यहाँ पे क्या है कि जितने भी हमारे ऑल फैक्ट्री स्टिमुलाई हैं उनको भी डिटेक्ट करने का ये काम करता है। तो ऑल फैक्ट्री जब भी हम लोग बात करते हैं तो इसका मतलब होता है सेंस। तो ये स्मेल, तो अगर हम लोग बात करते हैं स्मेल की जितनी भी हमारी स्टिमुलाई हैं, कोई भी चीज़ अगर महक रही है तो उसको सेंस करने को, उसको जो उसकी सेंस को डिटेक्ट करने का काम बेसिकली हमारा यहाँ पे जो, जो एक्सटर्नल नोज़ है उसका इन जो हमारा एंटीरियर सरफेस है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और हमारा जो स्पीच है उसमें जो, जो उसके वाइब्रेशन को मॉडिफाई करने की प्रोसेस होती है वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हमारा बेसिकली जो यहाँ पे एक्सटर्नल नोज़ है उसका जो इंटीरियर सरफेस है उसकी होती है। तो अगर हम लोग हल्का सा अगर जो हमारी नोज़ वगैरह है उसको मतलब दबा लेते हैं तो आवाज़ में हमें बदलाव देखने को प्राप्त होता है। तो जो हमारे प्रॉपर साउंड है उसमें जो वाइब्रेशन है वो बेसिकली हमें यहाँ पे नोज़ के कारण आते हुए देखने को मिलता है, जो कि हमारे एक्सटर्नल जो नोज़ है उसके इंटीरियर सरफेस के का एक फंक्शन होता है। अब हम लोग, अब हमारा इंटीरियर यहाँ पे जो एक्सटर्नल नोज़ है वो कंप्लीट हो गया। एक्सटर्नल जो हमारी वो नोज़ है बेसिकली वो वो पोर्शन है जो कि हमें अपने फेस के ऊपर देखने को मिलता है, जो कि विजिबल होता है। अब अगर हम लोग जो हमारा इंटरनल नोज़ है उसके बारे में बात करते हैं तो ये बेसिकली हमारा वो पोर्शन है जो कि हमें बाहर से दिखता नहीं है लेकिन हमारे नोज़ का पार्ट होता है। तो अगर हम लोग इंटरनल नोज़ को देखें तो इसमें हमें एक लार्ज केविटी देखने को मिलती है जो कि हमारा जो होता है वो नज़ल होता है यहाँ पे वेस्टिबुलर, उसके बियॉन्ड उसके पीछे हमें देखने को प्राप्त होती है। तो अगर हम लोग सिंपली यहाँ पे बात करते हैं तो ये जो स्ट्रक्चर है अगर इसमें देखें तो यहाँ पे ये जो पोर्शन है हमारे जो नाक के पास का पोर्शन है वो हमारा जो होता है वो नज़ल हमारा जो होता है वेस्टिबुलाई वो यहाँ पे है। उसके पीछे का हमारा जितना भी ये पोर्शन है ये सब हमारा जो नज़ल केविटी है या हमारा यहाँ पे इंटरनल जो हमारा वो नज़ल है वो यहाँ पे होता है, जो कि एक लार्ज केविटी के रूप में हमें देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें पोस्टीरियरली अगर हम लोग बात करते हैं पीछे की ओर देखें तो ये हमारा जो फैरिंग्स है उससे हमें कम्युनिकेट होते हुए देखने को मिलता है। मतलब कि जो हमारा इंटरनल नोज़ है उससे जो भी एयर है वो हमें यहाँ पे पीछे के साइड फैरिंग से हमें कनेक्टेड देखने को प्राप्त होती है। और यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं तो किससे कम्युनिकेट करता है, तो बेसिकली हमारी जो दो ओपनिंग होती हैं जिसको हम लोग जो हमारा इंटरनल होता है नेरिस या नोस्ट्रिल है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं, उसके थ्रू हमारा फैरिंग्स को ये कम्युनिकेट करते हुए हमें देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो बेसिकली जो हमारा इंटरनल नोज़ है उसके अंदर का जो स्पेस होता है उसको हम लोग नज़ल केविटी के नाम से इंडिकेट करते हैं। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो जो हमारा नज़ल केविटी है हमारे इस प्लेस पे जो नोस्ट्रिल है उसके जस्ट इनसाइड जो हमारी नज़ल केविटी है उसका जो एंटीरियर बाहर का पोर्शन होता है उसको हम लोग जो हमारा वो नज़ल होता है यहाँ पे होता है वर्टिबुली उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग सिंपली स्ट्रक्चर में देखें तो यहाँ पे ये जो हमारी नज़ल केविटी है उसमें हमारा जस्ट जो हमारा एंटीरियर बाहर का पोर्शन होता है, आगे का पोर्शन है, उसको हम लोग जो हमारा होता है नज़ल वेस्टिबुली उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। और ये हमारा जो नज़ल केविटी है उसका स्टार्टिंग पोर्शन होता है और ये हमारा जो फैरिंग्स है वहाँ पे हमें एंड होते हुए देखने को प्राप्त होती है। उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा नज़ल केविटी है वहाँ पे एक हमारा जो होता है वर्टिकल पार्टीशन होता है जो हमारे नज़ल केविटी को राइट और लेफ़्ट साइड में डिवाइड करता है। उस पार्टीशन को बेसिकली हम लोग यहाँ पे जो नज़ल सेप्टम है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। ये बेसिकली हमारे जो इस प्लेस पे नज़ल केविटी है उसको हमें राइट और लेफ़्ट साइड में डिवाइड करने का काम करता है, दो साइड में डिवाइड करने का काम करता है। उसके बाद में अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे कॉन्केई है उसके बारे में बात करते हैं तो बेसिकली हम लोग यहाँ बात करें तो जो हमारा होता है नज़ल सेप्टम उसके जस्ट पास में जब उसको हम लोग रीच करते हैं तो वहाँ पे हमें जो कॉन्केई स्ट्रक्चर है वो देखने को प्राप्त होते हैं। और ये हर एक साइड जो हमारा नज़ल केविटी का है राइट और लेफ्ट साइड हमारा जो यहाँ पे नज़ल केविटी का होता है उसको हमें सब डिवाइड और भागों में बांटते हुए देखने को प्राप्त होता है। और ये हमारे एक यहाँ पे जो हमारा होता है सीरीज ऑफ ग्रूव लाइक हमारा जो होता है पासेज वे उसको ये यहाँ पे फॉर्म करता है। मतलब जो हमारे यहाँ पे उभरे उभरे ग्रूव लाइक पासेज होते हैं उसको हमें फॉर्म करते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो आइए स्ट्रक्चर में हम लोग इसको देख लेते हैं। तो बेसिकली अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे नज़ल होता है कॉन्केई, उसमें हमें अगर यहाँ पे देखें तो ये हमारा जो होता है वो सुपीरियर कॉन्केई है जो कि एक ग्रूव लाइक का स्ट्रक्चर है। ये हमारा यहाँ पे जो होता है मीडियल कॉन्केई वो है जो कि बीच का हमारा ग्रूव लाइक स्ट्रक्चर है। और ये जो हमारा है ये हमारा इंफीरियर कॉन्केई है जो कि एक ग्रूव लाइक का स्ट्रक्चर होता है। और ये बेसिकली जो हमारा नज़ल केविटी है उसके दोनों साइड हमें देखने को मिलता है। और ये हमारे यहाँ पे जो होता है नज़ल केविटी उसको यहाँ पे अलग-अलग जो पासेज वे हैं, एयर के पासेज वे हैं, उसमें हमें डिवाइड करते हुए सब डिवाइड करते हुए देखने को प्राप्त होता है। और ये जो हमारे सब डिवीजन्स हैं इनको हम लोग यहाँ पे जो हमारा होता है वो नज़ल वो मेटिस्योर्स उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। इसमें हमारा ये जो ऊपर वाला पासेज है इसको हम लोग जो हमारा सुपीरियर होता है वो नज़ल हमारा मेटिस्योर्स उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। बीच वाला जो पासेज है वो मीडियल होता है। और उसके बाद में अगर हम लोग नीचे वाले पासेज को देखते हैं तो ये हमारा यहाँ पे इन्फीरियर जो हमारा होता है वो नज़ल जो मेटियोसोर्स है उसके नाम से इसको हम लोग इंडिकेट करते हैं। तो ये बेसिकली हमारे इस प्लेस पे जो नज़ल केविटी है उसके हर एक साइड के पोर्शन को सब डिवाइड करते हुए देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो बेसिकली जो हमारे ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स होते हैं वो बेसिकली इस प्लेस पे जो यहाँ पे हमारा इसकी जो हमारी सुपीरियर जो लाइन होती है हमारे नज़ल कॉन्केई की, वहाँ पे उसकी मेम्ब्रेन पे हमें ये ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स देखने को प्राप्त होते हैं। वहाँ पे ये होते हैं ऑल्फैक्टरी। पहले भी हम लोगों ने बात किया स्मेल से जो हमारे वो रिलेटेड जो रिसेप्टर्स हैं उनको हम लोग ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स के नाम से इंडिकेट करते हैं। और ये बेसिकली हमारा जो सेप्टम का रीजन है जो कि हमारे जो यहाँ केविटी है उसको दो पोर्शन में डिवाइड करता है, उससे एडजेसेंट उससे लगे हुए हमें देखने को प्राप्त होते हैं, उसके ही पास में हमें देखने को प्राप्त होते हैं। और इनको हम लोग जो हमारा यहाँ पे होता है ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम सेल्स हैं वो हमें यहाँ पे देखने को मिलती है, इसको हम लोग ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग सिंपली स्ट्रक्चर में देखें तो यहाँ पे ये जो हमारा स्ट्रक्चर है, ये जो हल्का सा डार्क स्ट्रक्चर है, ये बेसिकली हमारा ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम है और ये बेसिकली हमारे सेंस को, जो भी हमारा स्मेल की सेंस है उसको हमें सेंस करते हुए ये सेल्स देखने को प्राप्त होती हैं। तो इस तरीके से हमारा जो यहाँ पे है नोज उसको हम लोग आसान तरीके से अगर कॉम्प्लिकेटेड ना करें तो हम लोग ये जो इसकी हमारी एनाटॉमी है वो यहाँ पे सफिशियंट है, इसको हमारे अलग-अलग पोर्शंस में हम लोग सिंपली डिवाइड कर सकते हैं। तो I think so हमारा Respiratory System क्या होता है उसका Introduction आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, Respiratory System की एनाटॉमी का और उसका क्लासिफिकेशन आपको प्रॉपरली समझ में आ गया होगा, और जो हमारा नोज़ है उसकी जो एनाटॉमी है वो भी आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.